सु जैसे के हम प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे थे परसंटाइल डिसाहिल से मतलिक फॉर ग्रूप डेटा प्रिविस लेक्चर में हमने क्यू थी और डी एट इस डेटा के लिए फाइनूट कर लिया यानि क्वार्टाइल अपर क्वार्टाइल और एट्थ आठ्वां डिसाहिल जो है एर्थ रसाइल अभी हमने 65 परसंटाइल यानि 65th परसंटाइल फाइनूट करना है अब परसंटाइल हम जानते हैं conceptually क्या है कि अगर हमारे पास टूटल डेटा हो इसके अगर आप 100 इक्वल पार्ट कर दें ठीक है अगर आप इसके 100 इक्वल पार्ट कर दें लेट जो वैल्य होगी अब अगर आप 50 से आगे चले जाएं यहां पर 75 गरीबन बन जाएगा और यानि 100 का हाफ 75 और गरीबन यहां पर आप समझ लेंगे 65th परसंटाइल है 65th परसंटाइल पी 65 ठीक है पी 65 यहां में calculate करना है अब अगर आप देखें तो जो है यह परसंटाइल जो है टोटल डेटा को 100 equal parts में डिवाइड करता है तो फर्मूला परसंटाइल का कैसे चेंज होजेगा पी 65 बाकी सारा सेम है कैसे L प्लस H यानि हाइट डिवाइड बाए फ्रिक्वेंसी इंटू 65 N 65 N जो है टोटल नंबर अप स्टुनेंट डिवाइड बाए 100 आप चुग सबसे पहली बात है कि जो 65th percentile होगा वो किस class interval में मौझूद है इस चीज़ को calculate करना सबसे पहला step है हमारे पास अब अगर आप इस डेटा में देखें तो मैं यहां से इसको remove कर देता हूँ अब देखें 65th का मतलब है कि 65 out of 100 out of 100 ठीक है total जो मारे पास parts बनेंगे वो 100 बनेंगे उसमे 65th parts के अंदर में interested हूँ multiplied by multiplied by total students 120 तो यह अगर आप cancel out कर दें ठीक है 65 multiplied by 12 divided by 10 यह अगर आप देखें तो यह बनता है जी 65 multiplied by 12 12 is equal to this divided by 10 जो के हमारे पास आ रहा है 78 78 अब 78 के लिए हम देखेंगे कि 78 किस cumulative frequency के अंदर लाई करता है 79 से smaller है अब देखें इसका जवाब 78 आता है तो 36 से greater 79 से smaller इसका मतलब है उसके लिए हमारे पास यह class होगी जिसको मैं red के अंदर यह class boundary कह लें यह class interval कह लें इस class interval के अंदर मैं उसको देखेंगा तो जो बंती है इसकी lower limit है 69.5 क्या है और difference अगर आप देख लें 79.5 माइनस 69.5 ह जो है वो भी 10 है तो मैं यहाँ पर values insert करता हूँ यह मेरे पास आजएगा जी 69.5 69.5 प्लस ह हाई 10 और यहाँ पर frequency कितनी है इस class के लिए वो है 43 तो आजएगा 43 तो यहाँ पर अगर मैं calculate करता हूँ इसको percentile 65 के लिए तो यहाँ जाएगा divided by 32 32 और इसके बाद अगर आप देखें तो हमारे पास यह बन जाएगा बलके अगर आप यहाँ पर देखें तो हम यहाँ पर slight mistake करें जिसे मैंने बात की थी 78 तो 78 इसी के अंदर मौजूद है तो वो basically 43 यही class इंटेवल है तो इसके लिए 43 हम previous frequency ले रहे हैं ठीक हम next पिछले भी जो frequency ले थे हम उसको ले रहे हैं basically frequency है 43 तो यहाँ पर हम कर देंगे divided by 43 ठीक है तो यहाँ पर हम लेते हैं इसको जी यह आजाएगा 43 और उसके बाद 65 इंटो एन 120 divided by 100 and minus इससे previous frequency क्या है इससे previous frequency है 36 तो यह आजाएगा minus 36 minus 36 इसको अगर हम calculate कर लें तो यही हमारे पास 65th percentile होगी जो के 69.5 प्लस अगर आप यह जीरो इससे cancel out कर दें तो हम यहाँ पे इसको देख लेते हैं जी 65 multiplied by 12 is equal to this divided by 10 sorry दिवारा से 65 multiplied by 12 is equal to this divided by 10 यह आ गया और minus minus 36 करें तो यह बनता है 42 42 को अगर हम multiply करा दें 10 के साथ is equal to this divided by 43 is equal to 9.76 और 9 9.76 plus 69.5 plus 69.5 is equal to 79.26 जो के चलें 79.26 मैं लिखता हूँ 79.26 इसका मतलब है हमारे पास 65 percent student ऐसे हैं जिनका score जो है वो 79.26 यह approximately 79 और लेस केले